धरम नगरी कुरुक्षेत्र में उप पुलिस अधिक्षक पदपरतेनात तान्या सिंग को वर्दी की हनक में अपने मूँ बोले भाई को थर्ड डिगरी देना महंगा पड़ गया उसके खिलाब ने सिरफ अपराधिक मामला दर्ज हुआ बलकि हरियाना पुलिस विभाग के डिजी पी ने मामले का संग्यान लेते हुए उन्हें सस्पेंड करने के यादेश दिये हैं चलिए आपको दिखाते हैं पीडित ने अपनी आप बीती कैसे सुनाई सर अपना दस अपरेल का दिन ता जी अपना सूब का टैन तो साड़ी दस बजे का तो ताने डियसी सूबा ताने डियसी का मुझे फोन आया कि गुर्मीत भाई कहां पर है तो मैंने उसको बोला कि दिदी मैं मीरी पिर होस्पिटल में हूँ तो वो मुझे बहुत जैसे लगा कि गुसे में आनके बोली कि मुझे कहती है कि फटा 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 मेरे घर आजा अगर नहीं आएगा तो मैं तुझे गर से उठवा कर लेज़े अगर से उठवा दूगी तो सर उसके बाद फिर मैं जब अपना अद्र पोने गंटे बाद उसके घर पहुंचा तो जब मैं उसके घर पहुंचते सारी उसने मैं उसको मिला वो बाहर आगी अपने घर के बाहर आगी पहले तो सर उसने मेरा कि मोबाईल ता एफिफ्टी जो उसके बाद एक बलकार जो उनसा अपने आपको बता रहा था कि मैं चीके का रहने वाला हूँ दो अन्या व्यक्ति हो रहते जीनों ने मुझे सर इतना मारा कि मेरे बातुमाली जगो पर भी उनों श्टिकनी भी लगाई जो उनसी कपड़ों पर लगाते हैं और उसके बाद मेरे याँ पे लाट वियुक्ति के फार बड़ा राना रहा बातुमाली जो पर लेगे वहां पर मुझे मुझे कुटे वादे रही के साथ ऊसे ने बांदिया ने पान्चों ने मुझे बान्दिया, फिर में पहला कि ब्योश बहुत की बाइतनी , उसके बात मुझे मारते। मारते रे मेरे दाड़ी के बेदवी की मेरे वालों की मेरे करपान की वी बेदवी की की गई जो सा मैं एक अमरतारी सिक्ख हूँ और मुझे उसने बहुत मारा इन सबी पंचों जो भी वहां पे ते मैं तीनों को तो जानता हूँ दो अन्या को नहीं जानता जिनकी उमर 35-36 साल क्यों से ले गए तानिया ने बेदिया मैं ता मेरे पापा ते सरदार अमर जी सिंग्घरोली fırड के जो से सक्षतार जी थे वह थे उसके बाद मुझे सिया में ले जाने के बाद अपना कहा नाम मलकी सिंग दजनसी एक्टाफ का इंचारता वो मुझे सेक्टर पांच की चौंकी में ले गया जहां पे उन्होंने मेरे मेरे साथ मतलब कोरे रोजनामचे पे सेंड करवाए मेरे पापा के सरदार अमर जी सिंग हमें बोलता रहा मलकीत और चांदी रहा कि आप चले जाओ हमारी जिम्मेवारी है कि हम रोजनामचे पे कुछ नहीं लिखेंगे और जब मैं तान्या के घर पहुंचा था तान्या का जूंसा घरवालत अभी जीत उसने मेरे यहां पे गरदन अपने सिर पे गोली भी तानी और मुझे कहने लगा कि मैं तुझे ऐसा पहीज बना दूँगा आज कि मतलब तुझे कोई पशान भी न सकेगा फिर मुझे तान्या कहने लगी कि तु फरोडी है यहीं मैंने कहा दीधी आप मुझे क्यों मार रहे हो मैं दीदी कहता रहा और वो उसका घरवाला और तान्या मुझे माँ बेहनों की गंदी गंदी गाले निकालते रहे उसके बार फिर में पुछा दीदी कहती तू बबर खाल सा का अंतकवादी है कहती ही मैं तेरे उपर 306 का परचा दर्ज करा दूँगी चार सो बीस का परचा दर्ज करा दूँगी तू पहले मान की मैं मतलब की बबर खाल सा का अंतकवादी ये कहती ही मुझे बार बार की तू मान और मेरी परशाशन से यही प्रातना है कि इसके उपर सक्ते सक्त कारवई होर की जाए तांकि मुझे इंसाफ दिलाए जाए मेरे पास दस अपरेल दपैर को डी एस पी तानिया सिंग का फोन आया अमर जीत मैंने गुरमीद सिंग को बांद रखा है तू जल्दी जल्दी एक दो अपने मौजी आदमी गाम से और एक गुरमीद सिंग के पीता को लेके अपना फटा फट मेरे सरकारी आवास में आजा तो मैंने इसको बांद रखा है मैं हक्का बक्का रह गया भी दो जार सत्रा से इसकी अच्छर लेशन थे डिप्टी तानिया के साथ अचानक ये क्या हो गया तो मैं खेत में था काम कर रहा था मैंने कुछ पहुत दिल गए हो थे पानी पूनी दे रहा था जैसे आप बैठा हूँ वैसे ही मैं घर गया साथ में सरदार बलदेव सिंग को लिया और इसके पीता इंदरपाल सिंग को मगलमाज रहा के लिया और रहते में जाते जाते दस काल्य कर दी उसने मेरे को भी कहां पे है तु कहां पे मैं मैंने कहा सर मैंने जूठ क्यों मारना है और मैंने क्या लेना जूठ मार के तो मैं नजदीग लगाँ तो जब मैं वहां पर पहुंचा तो इसको खोल दिया और नीचे बठा रखा तो एक गंदी सी बोतल पानी की पड़ी थी और ये सारा मिट्टी से इसकी पग इसकी पैंट इसकी अपना कमीज मिठी से लत्फत थी तो ये जब मैं पहुंचा वहाँ और मेरा मामा जी और इंदर पाल इसके पिता जी तो ये बहुत उंची-उंची रोने लग गया भी चाचा जी मेरे को बचाओ मेरे को इन्होंने बहुत मारा है मेरे उपर डंडा फेरा है फूट- कि संस्क्रीती है एहमद साब दाली को प्रित्वी राज चो आने 17 बार छोड़ा था चलो डिप्टी साब और उसके पती को भी कहा दो ती नन्या व्यक्ति थे मैं भी चलो आप भी इस पर रहम कर और छोड़ दो तो ये नीचे बैठा था गुरमीद सिंग जब इसने उसके पाओं में सिर रखा तो डियाइसपी तानिया सिंग ने ठुड़ा मारा उसके सिर पे पगड़ी को तो उसके गराला भी गंदी गंदी बैनी एकी गाला देते रहा तो गेट के पास ले गए तो वहाँ पे एक फलस थी इसने बोला जब इन्होंनों मेरे को कूटा ना पुरम किया और मैंने इसकी जब इसने कहा ना मेरी दाड़ी पाड़ी है बीच में से सेंटर में से इसके बाल नहीं थे वो मैंने अपनी आँखों से देखे है अर्थ परकाश के लिए कुरुक शेतर से कलतार सिंग की रिपोर्ट ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थ परकाश ट